त्योहारों का सीज़न शुरू हो गया है, रक्षाबंधन आ रही है, तीज आ रही है, ऐसे में हम क्या बनाएँ, कुछ नया ट्राई करते हैं। आज मैं सेवैयाँ से बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस, टेस्टी, सुपर सॉफ्ट, मुँह में घुल जाने वाला dessert लेके आई हूँ, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। एक बार अगर आप इसे खाएँगे तो दीवाने हो जाएँगे। तो आइए इसे बिना किसी देरी के जल्दी से बनाना शुरू करते हैं।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teena kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले हम dessert बनाने के लिए लेंगे vermicelli. बारीक वाली सेवैयाँ लेनी है हमें 250 ग्राम। मैंने यहाँ 250 ग्राम ली है, बिल्कुल बारीक वाली सेवैयाँ। इसे हमें तोड़ना है, इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। इसे हमें बहुत ही ज़्यादा ध्यान से तोड़ना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा उछलते हैं ये। साथ में मैंने यहाँ लिए हैं ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता, काजू, बादाम और अखरोट। तीन तीन चम्मच लिए हैं मैंने यहाँ, और सबके मैंने यहाँ पीसीज कर लिए हैं, टुकड़े कर लिए हैं, नाइफ से कट कर लिए हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। कढ़ाई रखेंगे गैस पर, इसमें डालेंगे हम आधा छोटी चम्मच देसी घी। देसी घी गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे जो ड्राई फ्रूट्स हमने कट करके रखे हैं, इसमें डालेंगे और हल्का हम रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद जब हम ड्राई फ्रूट्स डालते हैं किसी भी dessert में तो उसका क्रंची क्रंची जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए रोस्ट हो गए हैं, बाहर निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम तीन चम्मच भर के देसी घी दोबारा से डालेंगे। तीन चम्मच मैंने यहाँ देसी घी लिया है। घी हमारा गर्म हो गया है, इसमें हम डालेंगे जो सेवैयाँ हमने तोड़ के रखी है, इसमें हम थोड़ी थोड़ी करके सेवैयाँ डाल देंगे। सेवैयाँ डालने के बाद हमें इसे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छे से पलट पलट कर सेकना है। सेवैयाँ हमारी अच्छे से सिक जाए, सात से आठ मिनट में अच्छे से सिक जाती है। और गैस की फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना है, ये बहुत पतली रहती है और जल्दी सिक जाती है, इसलिए हम लो फ्लेम पर ही इसे सेक लेंगे। ये देखिए सेवैया का कलर चेंज हो गया है, बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। आप देख सकते हैं, इस तरह से आप सेक लें। अब इसे हम नीचे उतार लेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम डालेंगे एक लीटर दूध। दूध हमारा फुल फैट मिल्क होना चाहिए। एक लीटर मैंने यहाँ दूध लिया है। इसमें डालेंगे एक चौथाई cup milk powder. Milk powder डालने के बाद हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए कुक करना है। अब इसे साइड में छोड़ देते हैं। अब यहाँ लेंगे हम तीन ब्रेड। मैंने यहाँ सैंडविच वाली ब्रेड ही ली है, तीन ब्रेड ली है। उसके जो एजिस है वो हम कट कर लेंगे। एजिज हमें कट कर लेना है और जो एजिज है हम फेंकेंगे नहीं, इसका हम ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं, इसके आप पकोड़े बना सकते हैं। ये ज़्यादा नहीं है, तीन ही ली है मैंने यहाँ। ये देखिए तीनों के एजिज हमने कट कर लिए हैं। दूध चेक कर लेते हैं, दूध हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें जो ब्रेड की एजिज हमने कट की है, एक एक करके ब्रेड हम दूध में डाल देंगे। ये देखिए, अब अच्छे से हम इसे बॉईल कर लेते हैं। ये देखिए, ब्रेड अपने आप से दूध में घुल जाएगी, जैसे जैसे बॉईल होगा अपने आप घुल जाएगी। अब इसमें डालेंगे 90 से 100 ग्राम जितनी चीनी, ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद कंटिन्यू हमें इसे कुक करना है। ये देखिए, ब्रेड भी हमारी अच्छे से गल गई है, आप देख सकते हैं छोटे छोटे टुकड़े हो चुके हैं। अब इसमें जो मैंने थोड़ा दूध निकाला है उसमें मैंने केसर डाल लिया था, केसर का कलर आ गया है। अब इसमें थोड़ा मिक्स कर देंगे केसर वाला दूध, अच्छे से कुक करेंगे। दूध को हमें तब तक कुक करना है जब तक कि एक लीटर दूध का 600 सौ एम एल दूध बच जाता। 600 सौ एम एल दूध हमें बचाना है, तब तक दूध हमारा अच्छे से थिक हो जाएगा। ये देखिए, दूध हमारा काफ़ी थिक हो गया है। आधा चम्मच इसमें मैंने इलायची का पाउडर डाल दिया है फ्लेवर के लिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब दोबारा से हम इसे थोड़ी देर के लिए और कुक कर लेते हैं। दूध हमारा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। ये देखिए, दूध हमारा अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब हम नीचे उतार के ठंडा करेंगे। सेवैया को मैंने दो भागों में बांट लिया है। आधी सेवैया मैंने अलग से रख ली है, आधी सेवैया मैंने एक कांच का मैंने यहाँ मोड़ लिया है, इसमें डाल लिया है। कांच के बाउल में डालने के बाद आधी सेवैया को फैला लिया है। अब इसमें डालेंगे ठंडा हुआ दूध। दूध को अच्छे से ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद भी ये थोड़ा थिक हो जाता है। ठंडा होने के बाद दूध को हमें इसमें डालना है। सेवैयों के ऊपर हम फैला लेंगे। आधा दूध हमें इस सेवैये के ऊपर डालना है और आधा दूध हम बचा लेंगे। ये देखिए, आधा दूध मैंने यहाँ सेवैयों के चारों तरफ अच्छे से डाल दिया है। अब इसके ऊपर थोड़े से डालेंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने रोस्ट करके रखे हैं। थोड़े ड्राई फ्रूट्स हम बीच में डाल देते हैं। खाते वक्त जो क्रंचीनेस आता है बहुत टेस्टी लगता है। थोड़े ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ ऊपर से डाल दिए हैं। अब इसके ऊपर डाल देंगे हम दोबारा से जो बची हुई सेवैयाँ हैं इसके ऊपर दोबारा से हम फैला लेते हैं। पूरी सेवैयाँ इसके ऊपर मैंने यहाँ फैला दी है। अब इसके ऊपर डालना है हमें बचा हुआ दूध, लेकिन उससे पहले हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ सेवैयों के ऊपर ही डाल दिए है। थोड़े ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद जो बचा हुआ दूध है वो भी हम इसके ऊपर अच्छी तरह से स्पून में भरकर फैला देंगे। ये देखिए, अच्छे से फैला दिया है। साइड से हम स्पेचुला से इकट्ठा कर देते हैं। ये देखिए, अच्छे से शेप दे दी है। अब इसे हमें फ्रीजर में रखना है आधा घंटे के लिए। आधा घंटे बाद मैंने यहाँ फ्रिज से बाहर निकाल दिया है, फ्रीजर से बाहर निकाला है, ठंडा हो गया है। अब इसके ऊपर डालेंगे व्हिपिंग क्रीम। व्हिपिंग क्रीम ली है मैंने हाफ कप।
अब इसके ऊपर व्हिपिंग क्रीम जो केक में हम यूज करते हैं वो ली है मैंने। बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, हाफ कप व्हिपिंग क्रीम लिए और अच्छे से फैला दिया है। ये देखिए साइड से भी हम अच्छे से फैला देंगे। इसके ऊपर हल्का सा मैं येलो कलर डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। मैं यहाँ कलर अच्छा दिखे इसलिए डाल रही हूँ कि देखने में खूबसूरत दिखे हमारा dessert. ऊपर से हम बचे हुए जो सारे नट्स हैं वो भी डाल देंगे। सारे नट्स मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं। अब इसे हमें दो से ढाई घंटे के लिए फ्रिज में रखना है सेट करने के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए पूरी क्रीम। उसके बाद मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि हमारा जो dessert है सेवइयों का कैसा बना है और कैसा उसका टेस्ट है, खाने में कैसा लगता है। ये देखिए ढाई घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल दिया है, ये अच्छे से सेट हो गया है। अब मैं इसकी कटिंग करके दिखाती हूँ, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ ये कैसे बना है। ये देखिए इस तरह से स्पैचुला से हम निकाल लेंगे। सुपर सॉफ्ट क्रंची बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनता है इस तरह से। ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रीमी भी है और बिना किसी झंझट के जल्दी से बनने वाला dessert और सभी मिठाइयाँ इसके आगे फीकी लगने वाली हैं। ये देखिए कितनी अच्छी जो सेवैयाँ दिख रही है, कितनी अच्छी लग रही है। आने वाले त्योहारों पर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इतना डिलीशियस बनता है कि आप रोज़ इसे ही बनाएंगे, बच्चे मांग मांग कर खाएंगे। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर recipes के लिए। हम जल्द एक न्यू recipe के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।